Hello everyone, welcome back to my channel. आज से हम लोग एक नई सीरीज़ स्टार्ट करने जा रहे हैं क्योंकि आप लोगों की डिमांड थी कि हम लोग करंट अफेयर्स लेकर के आएँ, ठीक है। तो करंट अफेयर्स की वीडियो आज से स्टार्ट कर रहे हैं। ये फर्स्ट जैन के करंट अफेयर्स हैं, थोड़ा सा लेट है बट आगे से बिल्कुल कंटिन्यू कर लेंगे हम लोग टाइम के साथ, ठीक है। अ, दूसरी चीज़, अगर पीडीएफ की आप लोगों को नीड है तो आप उसके लिए, उसके लिए जो भी अमाउंट होगा वो मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि किस तरीके से आप लोगों को पीडीएफ लेनी है, ठीक है। जो हमारे ओल्ड स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने हमारे नोट्स लिए हैं या फिर उन्होंने कोई भी हमारा कोर्स लिया है, उनके लिए जो फीस होगी वो 199 होगी, सॉरी उनके लिए केवल 99 होगी, और जो न्यू स्टूडेंट हैं उनके लिए 199 होगी, ठीक है। तो ये आपकी फ़ीस है, वन ईयर की पूरी करंट अफेयर्स आपको इसमें मिलेगी। नंबर जो है जिस पे आपको, अ, जो भी अमाउंट, अ, पे, अ, पेमेंट करना है या फिर कोई और जानकारी लेनी है, इस नंबर से ले सकते हो, ठीक है। एक चीज़ मैं आपको बता देती हूँ, पीडीएफ आपको यही मिलेगी, किस तरीके की करंट अफेयर्स है वो यहीं पता चल जाएगा। दूसरी चीज़, इसमें क्या चेंज किया है, पहले जो करंट अफेयर्स थी अब जो करंट अफेयर्स है वो उसमें क्या चेंज है, क्या डिफरेंस है। डिफरेंस सबसे बड़ा तो ये है कि इसका जो लेवल है थोड़ा सा बढ़ा दिया गया है, हमने थोड़ा सा, अ, इसका लेवल, अ, अच्छा कर दिया है क्योंकि एग्ज़ाम भी काफ़ी अच्छा खासा आ रहा है, करंट उसमें काफ़ी डीप पूछी जा रही है, इस वजह से उसको GS से रिलेट करके हम यहाँ पर बताएंगे, अच्छे तरीके से मैं समझाऊंगी। पहले क्या होता था कि पहले सा-, केवल करंट अफेयर्स आती थी, यानी कि ये वाला पार्ट होता था, ये जो पार्ट होता था ये मैं खुद बताती थी बोल के। अब बोल के बताने में क्या होता है ना कि आप लोगों को, अ, कई बार या तो आप अच्छे से सुनते नहीं हैं या फिर आप नोट नहीं कर पाते, क्योंकि लिखा हुआ दिखता है तो एक अलग चीज़, अलग, अ, इफेक्ट पड़ता है उस चीज़ से। तो इस वजह से हमने GS के जो फैक्ट हैं रिलेटेड टू करंट अफेयर्स वो यहीं पर नोट कर दिए हैं साइड में, तो यहाँ मैं आपको पढ़ दूंगी अच्छे तरीके से। स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट जो टॉपिक है वो है नवोन्मेष उपलब्धियों पर संस्थानों की अटल रैंकिंग, ठीक है। 2021 की ये रैंकिंग है, इसमें बताया गया है। इसकी जो शॉर्ट फॉर्म है यहाँ पर लिख रखी है ARIIA, ठीक है। वैसे यहाँ पर लिख रखा है, लेकिन फिर भी अगर आपको जाननी है तो इसकी जो फुल फॉर्म होगी वो होगी Atal ranking of institutions on innovation achievement, ठीक है। ये आपकी, अ, इसकी, अ, क्या बोलते हैं फुल फॉर्म हो जाएगी। अभी इसके बारे में देख लेते हैं कि ये चर्चा में क्यों है, क्या इसका मुद्दा है, यहाँ पता करेंगे, और इसका क्या इस, अ, GS से क्या पॉ-, वो है, इसका क्या ये अस्तित्व में आया है, फिर जो भी है वो बाद में जान करेंगे, ठीक है। हाल ही में शिक्षा मंत्रालय ने संस्थानों की नवोन्मेष उपलब्धियों पर संस्थानों की अटल रैंकिंग 2021 जारी की है। वर्ष 2021 में उच्च रैंकिंग वाले जो संस्थान हैं वो ये हैं। पहला है राष्ट्रीय महत्व के संस्थान केंद्रीय विश्वविद्यालय और CFTII।
आईआईटी मद्रास, आईआईटी बॉम्बे और आईआईटी दिल्ली का स्थान है, ठीक है। उसके अलावा सरकारी और सरकार द्वारा सहायता प्राप्त विश्वविद्यालयों में पंजाब विश्वविद्यालय है। तीसरा है सरकार और सरकार द्वारा प्राप्त कॉलेज और संस्थान में इंजीनियरिंग कॉलेज पुणे। बात करें अगर इसके GS के फैक्ट की, तो यह छात्रों तथा संकायों के बीच नवाचार और उद्यमिता विकास से संबंधित संकेतकों पर भारत के सभी प्रमुख उच्च शिक्षण संस्थानों एवं विश्वविद्यालयों को व्यवस्थित रूप से रैंक प्रदान करने के लिए शिक्षा मंत्रालय और अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद यानी कि S I sorry A I C T E की एक संयुक्त पहल है, जो कि स्टार्ट की गई थी, यानी कि इसका जो पहला संस्करण हुआ था वो 2019 में हुआ था। नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है नागालैंड में अफस्पा का विस्तार हुआ है और वो विस्तार आ, किस कितने दिनों के लिए हुआ है ये जान लेते हैं। हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्रालय ने नागालैंड में सशस्त्र बल विशेष अधिकार अधिनियम यानी कि अफस्पा को छः माह के लिए विस्तारित कर दिया है। बात करें अगर अफस्पा की फुल फॉर्म की, तो इसकी फुल फॉर्म है armed forces special laws act, जो कि 1958 में लाया गया था। यह अधिनियम पूर्वोत्तर क्षेत्रों में लागू हुआ था, जो सशस्त्र बलों और अशांत क्षेत्रों में तैनात केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों को कानून का उल्लंघन करने वाले किसी भी व्यक्ति को मारने, गिरफ्तार करने और वारंट के बिना किसी भी परिषद सॉरी परिसर की तलाशी लेने का अधिकार देता है। ये जो अधिनियम है, ठीक है। साथ ही यह सुरक्षा बलों को अभियोजन और कानूनी मुकदमों से भी सुरक्षा प्रदान करता है। अफस्पा के तहत केंद्र सरकार राज्यपाल की रिपोर्ट के आधार पर किसी राज्य या क्षेत्र को अशांत घोषित कर वहां केंद्रीय सुरक्षा बलों को तैनात करती है। एक एक फैक्ट इतना इम्पोर्टेंट है कि अब वहीं से प्रश्न बनता है, ये वाले फैक्ट से भी प्रश्न बन चुका है। नेक्स्ट टॉपिक है झांसी रेलवे स्टेशन का नाम परिवर्तन किया गया है। क्या नाम रखा गया है चेंज करके? वीरांगना लक्ष्मीबाई। उत्तर प्रदेश सरकार ने झांसी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन कर दिया है। बात करें रानी लक्ष्मीबाई की, तो उनका जन्म हुआ था 19 नवंबर 1828 में वाराणसी के एक मराठी परिवार में हुआ था तथा इनके बचपन का नाम मणिकर्णिका था और मनु और छबीली के नाम से भी इनको जाना जाता है। ये प्रश्न बहुत बार पूछा गया है। इनका विवाह झांसी के महाराजा गंगाधर राव के साथ हुआ था। उसके बाद इन्हें लक्ष्मीबाई के नाम से जाना जाने लगा। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान की अगर हम बात करते हैं तो झांसी में इन्होंने नेतृत्व किया था और ग्वालियर में ह्यूरोज के झांसी का नेतृत्व करते हुए ग्वालियर में हीरोज के साथ युद्ध में मतलब इन्होंने युद्ध किया, फिर ये वीर गति को प्राप्त हुई। ये प्रश्न भी पूछा हुआ है कि किसके साथ इन्होंने युद्ध किया था। इनकी समाधि ग्वालियर में है, बहुत बार पूछा गया प्रश्न है। अगर हम बात करते हैं कि किसी का नाम परिवर्तन होता है तो उसका प्रोसीजर क्या होता है, तो किसी भी गांव, कस्बे, शहर या स्टेशन का नाम बदलने के लिए राज्य विधायिका द्वारा साधारण बहुमत से पारित एक कार्यकारी आदेश की आवश्यकता होती है। वहीं संसद में बहुमत के साथ एक राज्य का नाम बदलने के लिए संविधान में संशोधन की आवश्यकता होती है। केंद्रीय गृह मंत्रालय, रेल मंत्रालय, डाक विभाग और भारतीय सर्वेक्षण विभाग से अनापत्ति मिलने के बाद किसी भी रेलवे स्टेशन या स्थान का नाम बदलने के प्रस्ताव को हरी झंडी देता है। नेक्स्ट यहाँ पर जो टॉपिक है वो है पढ़े भारत अभियान। इस अभियान के शुरुआत की है केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने स्टार्टिंग की है और यह सौ दिन का होगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट इसमें यही है कि यह सौ दिन का होगा और इसकी स्टार्टिंग किसने की है। इसका उद्देश्य है विद्यार्थियों के सीखने के स्तर में सुधार लाना। इसमें बाल वाटिका के स्तर से लेकर के आठवीं कक्षा तक के बच्चों को इस अभियान से जोड़ा जाएगा। नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है मेरठ में मेजर ध्यानचंद खेल विश्वविद्यालय की आधारशिला रखी गई है। प्रधानमंत्री द्वारा मेरठ में मेजर ध्यानचंद खेल विश्वविद्यालय की आधारशिला रखी गई। यह विश्वविद्यालय मेरठ के सरधना सरगना कस्बे में सलावा और कैली गांव में स्थापित किया जा रहा है। इसके निर्माण पर लगभग 700 करोड़ रुपए का खर्च आने का अनुमान है। अगर हम बात करें इसकी GS के फैक्ट की, ये क्या संबंधित है, तो the wizard के नाम से मशहूर हॉकी खिलाड़ी मेजर ध्यानचंद ने वर्ष 1926 से उन्नीस सौ उनचास तक अंतर्राष्ट्रीय हॉकी खेली और अपने करियर में 400 से अधिक गोल किए। इलाहाबाद में इन्हें सॉरी इलाहाबाद में जन्मे ध्यानचंद उस ओलंपिक टीम का हिस्सा थे जिसने वर्ष 1928, 1932, 1936 में स्वर्ण पदक जीते। 29 अगस्त 1905 को उन्हें मेजर ध्यानचंद की जयंती को चिन्हित करने के लिए 29 अगस्त को हर साल पूरे भारत में राष्ट्रीय खेल राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है रेलवे बोर्ड नए अध्यक्ष की नियुक्ति हुई है। रेलवे बोर्ड के कौन बने हैं जान लेते हैं। विनय कुमार त्रिपाठी को रेलवे बोर्ड का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। वह अधिकारी सुनीत शर्मा का स्थान लेंगे। ये इंपॉर्टेंट है कि वो किसका स्थान लेंगे। बात करें अगर रेलवे बोर्ड की तो भारतीय का भारतीय रेलवे का सर्वोच्च निकाय है ये, जो रेलवे मंत्रालय के माध्यम से संसद को रिपोर्ट करता है। रेलवे बोर्ड का गठन 1905 में रेल मंत्रालय की सहायता हेतु प्रमुख प्रशासन एवं कार्यकारी निकाय के रूप में किया गया था।
इसके अलावा नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है भारत ने अंडर 19 एशिया कप क्रिकेट का खिताब जीता है। भारत ने अंडर 19 एशिया कप क्रिकेट का खिताब जीत लिया है। दो फाइनल में भारत ने श्रीलंका को 9 विकेट से हरा दिया है। बारिश से बाधित मैच में डकवर्थ लुईस नियम के आधार पर मैच अट्ठा सॉरी अड़तीस ओवर का कर दिया गया था। उसके बाद नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है हमारा चिली में जलवायु और पारिस्थितिकी आपातकाल से निपटने हेतु नया संविधान लाया गया है। जान लेते हैं क्या है ये, क्यों चर्चा में है। दक्षिण अमेरिकी देश चिली ने जलवायु और पारिस्थितिकी आपातकाल से निपटने के लिए एक नया संविधान लिखने हेतु एक संविधान कन्वेंशन का गठन किया है। दरअसल चिली के राजनेता देश को समृद्ध बनाने हेतु यहाँ मौजूद लिथियम का लाभ उठाना चाहते हैं, इसलिए यह नया संविधान लिथियम खनन और उसके विनियमन पर फोकस करता है। चिली देश की अगर हम बात करते हैं तो यह अमेरिका के उन दो देशों, दूसरा जो है वो इक्वाडोर है, उनमें से एक है जिसकी सीमाएं ब्राज़ील से नहीं मिलती हैं। याद रखना कि चिली जो है दक्षिण अफ्रीका के कौन से ऐसे दो देश हैं, ठीक है, तो उनके नाम याद रखिएगा, चिली एंड इक्वाडोर। विश्व के प्रमुख रेगिस्तानों में से एक अटाकामा रेगिस्तान उत्तरी चिली में स्थित एक तटीय रेगिस्तान है। चिली की राजधानी सेंटियागो है। सेंटियागो शराब उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। विश्व का सबसे शुष्क स्थान जिसका नाम है अरिका, वो उत्तरी चिली में है। विश्व का सबसे बड़ा तांबा उत्पादक शहर जिसका नाम है चुकी चुकिकमाटा, वो भी चिली में अवस्थित है। लिथियम का प्रयोग बैटरी में होता है। ज्ञातव्य है कि लिथियम आयन बैटरी या ली आयन बैटरी एक प्रकार की रिचार्जेबल बैटरी होती है। आई होप आपको चिली देश से संबंधित सारी ही चीज़ें यहाँ पर कवर हो गई होंगी। नेक्स्ट टॉपिक है पुडुचेरी को राज्य का दर्जा देने की मांग। हाल ही में पुडुचेरी के मुख्यमंत्री ने पुडुचेरी केंद्र शासित प्रदेश को राज्य का दर्जा देने की मांग की है। बात करें अगर पुडुचेरी की तो इसके चार जिले भारत के तीन राज्यों में स्थित हैं। केरल में माहे है, तमिलनाडु है, सॉरी केरल में माहे, तमिलनाडु में कराईकल और पुडुचेरी है, वह आंध्र प्रदेश में यनम है। ये कई बार पूछा जाता है और लोग इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, तो आप किसी भी अपने ट्रिक के माध्यम से इसको याद रखिएगा। इसका गठन उन्नीस सौ बासठ में फ्रांस के भारत में चार पूर्व उपनिवेशों से उपनिवेशों में से एक के रूप में किया गया था। केंद्र शासित प्रदेश प्रदेशों का प्रशासन राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। संघ शासित प्रदेशों में उपराज्यपाल को भारत के राष्ट्रपति द्वारा उनके प्रशासकों के रूप में नियुक्त किया जाता है। वर्तमान में आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं, उनके नाम अगर मैं बताना चाहूँ तो पहला है दिल्ली, अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह, चंडीगढ़, दादरा और नगर हवेली, उसके अलावा दमन एंड दीव और जम्मू कश्मीर, लद्दाख और लक्षद्वीप व पुडुचेरी। ठीक है, आठ है, प्लीज़ याद रखिएगा क्योंकि दादरा और नगर हवेली, दमन एंड दीव को एक ही कर दिया गया था, इस वजह से वो आठ माने जा रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक है बिहार में अवैध शराब निर्माण की निगरानी के लिए ड्रोन का प्रयोग होगा। हाल ही में बिहार सरकार ने अवैध शराब निर्माण की निगरानी के लिए ड्रोन का प्रयोग करने का निर्णय लिया है। बात करें अगर इससे संबंधित कुछ GS के फैक्ट की, तो संविधान के अनुच्छेद सैंतालीस में निर्देशक सिद्धांतों में कहा गया है कि राज्य मादक पेय और स्वास्थ्य के लिए हानिकारक दवाओं के औषधीय प्रयोजनों को छोड़कर इनके उपयोग पर प्रतिबंध लगाने के लिए नियम बनाएगा। किस अनुच्छेद में कहा गया है? आर्टिकल 47 में। शराब भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के तहत राज्य सूची में एक विषय है। नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है उत्तर प्रदेश आशा बहनों को स्मार्टफोन वितरण। 31 दिसंबर 2021 को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में आयोजित आशा बहनों के सम्मेलन में अस्सी हजार मोबाइल फोन वितरण अभियान का शुभारंभ किया है। इसके साथ ही मुख्यमंत्री ने कोविड की रोकथाम में अच्छा कार्य करने वाली आशा बहनों व आशा सगिनियों को 1 अप्रैल 2020 से 31 मार्च 2022 तक पाँच सौ रुपये प्रदान पाँच सौ रुपये प्रति माह अतिरिक्त मानदेय उपलब्ध कराए जाने की घोषणा भी की है। नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है जैव विविधता के जनक ईओ विल्सन का निधन हुआ है। थोड़ा सा जानेंगे इसके बारे में। ईओ विल्सन हार्वर्ड विश्वविद्यालय के पूर्व जीव विज्ञानी और पुलित्जर पुरस्कार विजेता, जिनके चींटियों और मानव व्यवहार के अध्ययन ने उन्हें दुनिया के सबसे प्रभावशाली वैज्ञानिकों में से एक बना दिया और ग्रह पर लाखों प्रजातियों की रक्षा के लिए कार्यवाही के लिए प्रेरित किया। उनका निधन हुआ है और वह बावन वर्ष सॉरी बानवे वर्ष के थे। पृथ्वी की रक्षा के लिए उन्हें डार्विन का प्राकृतिक उत्तराधिकारी उपनाम मिला। ये फैक्ट ला, जो लास्ट वाला है इंपॉर्टेंट है। बात करें अगर जैव विविधता से संबंधित तो कुछ फैक्ट यहाँ पर जानते हैं। किसी पारिस्थितिकी तंत्र में जीव जंतुओं एवं पादपों की प्रजातियों की बहुलता को जैव विविधता कहते हैं। जैव विविधता शब्द का प्रयोग सबसे पहले वाल्टर जी रोजेन ने 1985 में किया था। पूछा हुआ क्वेश्चन है। ध्यान देने की बात यह है कि जैविक विविधता शब्द का प्रयोग प्रथम बार रेमंड एफ दासमैन ने किया था। भारत में जैव विविधता अधिनियम को वर्ष 2002 में अधिनियमित किया गया, जो कि 11 दिसंबर 2002 में पारित किया गया था। ठीक है, तो I hope ये सारे ही फैक्ट क्लियर हो गए होंगे और इतने ही टॉपिक थे जो कि कंप्लीट हो चुके हैं, यानी कि फर्स्ट जैन की करंट अफेयर्स कंप्लीट हो चुकी है। आई होप सारे ही फैक्ट और सारी ही चीज़ें आपको पसंद आई होंगी। ये हमारा एक नए तरीके से इस चीज़ को लाया गया था। अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ बताइएगा, ठीक है। So thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।